नमस्का दोस्तों आप सब लोग को फिर से कोकुइद बना जामे नियू वीडिये के साथ स्वागते तो आज में लेके आई हूं सिंधी दाल पकवान की रेसीपी जिसको बनाना पहुत यासन और पहुत जटपट बन जाता है और लेकिन खाने में पहुत ज्यादा टेस्टी हो होता है और आप इसको दू तरह से खा सकते हो देखते ही आपको मन करेगा खाने को इस तरह साम इसको बनाएंगे और आप देख सकते हैं इसे कितना क्रिस्पी बन के तैयर हुआ है तो इसका आवाज सुनिए मैं खा रहे हूं कैसे बहुत ज्यादा क्रिस्पी जैसे हम लोग चाट बगएरा खाते हैं न उससी तरह बन के तैयार होगा तो जली रेसिपी शुरू करते हैं तो यहाँ पर मैंने चना दाल कुई एक घंटा के लिए भीगू के रख दिया था गरम पानी में तो अच्छे से फूल गया है देखि और इसको हम प्रेशर कुकर में चार सीटी लगवा लेंगे मतलब इस तरह से हम सीटी लगाएंगे कि पूरा मेस नहीं होना चाहिए और यहीं पर हम स्वादन सा नामाक हाल्दी और एक ग्लास पानी डालके इसका लीड लगा देंगे और बास मीडियम प्ले में इसमें चार सिट्टी आने देंगे तो जब तक हमारा दाल पकरा है तब तक हम इसका डू बना लेते हैं तो ज्यादा जो पकवान होता है वो मैदे से ही बनता है लेकिन मैं यहाँ पर आधा मैदा और आधा आठा ले रही हूं क्योंकि मैदा ज्यादा लोग अभेड कर रहे खाने को तो आ आठा भी डाल सकते हो और यही पर थोड़ा जयाता क्रिस्पिनेश के लिए चार शरी तीन चामाज डाल कूं में सूजी और यही पर शाधन-सा नमख और आधा जमच इसमें डालेईयों में साबुत, जीरा और यही पर डालेईयों में एक जोथा जमच इसको धुरा क्रस करके हम डालेंगे और जुआइन यह पेट के लिए बहुत अच्छा होता है और यही पर हम डालेंगे तीन से चार जमच रिफाइन ओयल और इसको अच्छे से मौयम करेंगे अच्छे से हाथ से इस तरह से हम मसल मसल के अच्छे से इसका मौयम लगा लेंगे यह पहुत ही पहुत ही चटपटा सा एक रेसिपी है इसको ज़रूर से ट्राइ किजिएगा तो देखे इसी तरह से हमको मौयम करना है और यहीं पर हम पानी थूड़ा थूड़ा करके पिल्कुल सक्त सा आटा का डूँ बनाएंगे जैसे हम रूटी के लिए नर्माली बनाते है ना उससे थूड़ा सा सक्त ही इसमें हम आटा लगाएंगे तो देख सकते हैं आप लूप ध्यान में रखके धीरे धीरे पानी इसमें हम डालेंगे बना यह नर्म हो जाएगा तो हमारा जो पक्वान है वो अच्छा नहीं बनेगा तो इसको मैंने सक्छा डूँ बना लिया है और इसको हम ढखके दस से बीस मिनिट के लिए हम छोड़ देंगे क्योंकि इसमें हम सूजी जो डाले है न उठोड़ा फूलेगा तो इसको हम ढखके छोड़ देंगे दस से बीस मिनिट के लिए तब तक के लिए हमारा डाल को भी चेक कर लेते हैं तो देखे डाल हमारा अच्छे से कोख हो चुका है मैं दिखा रही हूँ आपको देखिए डाल हमारा अच्छे से मतलब गुटा गुटा दीख रहा है लेकिन यह अच्छे से पक चुका है तो यहीं पर हम क्या करेंगे न इसको थोड़ा सा मेसी मेसी कर देंगे जैसे कि मतलब गाड़ा होगा इस तरह का यह पतला पतला इसमें अच्छा नहीं लगता है थोड़ा गाड़ी डाल इसमें अच्छा लगता है तो इसको हम थुड़ा सा इस तरह से चला के साइट में रखतेंगे ताकि थंड़ा होने के बाद यह थुड़ा गाढ़ा हो जाए अब देखिए हमार जो आटा है बू प्रसक्त हो गया है तो इसको हम अच्छे से मसलेंगे तो मैं कीचन काउंटर में इसको डाल के अच्छे से पठक पठक के इसको मसल रही हूँ जितना आप अच्छे से मसलो के वो उतना ही क्रिस्पी बनेगा तो इसको हम थुड़ा था बढ़ा बढ़ा लुई काट कर लेंगे जिस तरह से हम रूटी बनाते हैं न थूड़ा साथ ज्यादा बड़ा इसमें हम लूया कट करेंगे तो एक-ईक लूया को इस तरह से ले लेंगे और इसको रूटी की तरह हम बै लेंगे आप चाहते हों तो छूटे साइज भी बना सकते हूँ लिकिन मैं थोड़ा बड़ा साइज क्या बना रही हुँ क्यूंकि इसमें बड़ा अच्छा लगता है खाने में भी और देखने में भी नर्माली ऐसे ही बनता है जो हमारा चाट बगरा का पूरिया होता है इसी तरह है तो ये थूड़ा सेप में थूड़ा सा अच्छा नहीं लग रहा था तो मैं एक कटूरी डालके इसका सेप अच्छा कर रही हूं आप चाहते तू इसी तरह से कर सकते बना नर्माली रुट्टी की तरह बेल के इसको आप फ्राई कर सकते हो तो थोड़ा सा हम फोक कर देंगे थोड़ा सा नहीं बहुत ज्यादा अगर थोड़ा सा रह जाएगा ना तो ये पूरी की तरह फोल जाएगा तो जितना हुसे के उतना है आप अच्छे से इसको फोक कर लीजिएगा ये जरूरी है तो इसी तरह से हम सारे लूई को हम बैल लेंगे तो तेल हमारा पूरा हाय नहीं गरम होना चाहिए अच्छे से गरम होना चाहिए लेकिन बिल्कु धुआदार वाला हमको नहीं चाहिए और इसको हम मेडियम फ्लेम रखेंगे और उसके बाद इसका फ्लेम हम पुरा स्लू कर देंगे और ये धीरे धीरे पकेगा तब ही जाकि ये क्रिस्पी बन के तैयर होगा बनना ये नारम पड़ जाएगा ग्यास का फ्लेम बिल्कुल लूग कर देंगा और अलट पलट करके इसको 5-6 मिनिट के लिए अच्छे से हम फ्राइ कर लेंगे ताकि ये अच्छे से सिक्के ना पूरा क्रिस्पी बन के तैयर हो देखिए इसका कलर भी बहुत अच्छा आ गया है देख सकते हैं आप लूग कितना अच्छा कलर आया है इसका और बिल्कुल क्रिस्पी भी लग रहा है तो इसको हम निकाल लेते हैं बैसे भी इसमें हमने आटा डाला हुआ है सूजी भी है तो ये अच्छे से क्रिस्प बन जाता है लेकिन मेदे का बहुत ज्यादा अच्छा लगता है लेकिन अभी सारे लोग मेदे एभर कर रहे हैं तो मैं सूचा कि थोड़ा आटा और सूजी को भी डाल लेती हूँ तो इसी तरह से हम सारे जो हमारा पकवान है उसको हम फ्राई कर लेंगे बहुत ही अच्छा रेसिपी है इसको आप ज़रूर से ट्राई कीचेगा आपको बहुत पसंद आएगा तो देख सकते कितना अच्छा दिख रहा है हमारा दल सरी पकवान तो इसी तरह से हम सारे पकवा अब चलते हैं दाल की तरब तु दाल देखिए कितना गाड़ा हूचुक मैंने थुड़ा सा उपर से पानी भीपिसका हटा दिया था थुड़ा सा जैदा पानी हो तो यहीं पर हम उपर से तुरह सा कटा हुआ प्याज डाल देंगे धन्या पत्त डाल देंगे और उपर से भूना हुआ जीरा का पाउडर डालेंगे गरम मसाला का पाउडर डालेंगे यह वाला डाल बहुत ही अच्छा लगता है और तीखा वाला लाल मीर्च का पाउडर डालेंगे और यही पर हम डालेंगे चाट मसाला इसको जरूर डालेंगे बड़ा चट पटा लगता है और यहीं पर हम थोड़ा सा, रेड चिली मतरब जो कलर के लिए आता है न, उसी को हम डालेंगे और इसको तड़का लगाएंगे, तो मैंने घी को अच्छे से गरम कलिया है थोड़ा सा साबुत जीरा इसमें हम डाल देंगे, और इसमें हींग डालेंगे थोड़ा सा हिंग जरू डालेगा बहुत अच्छा लगता है स्वाद में और पेट के लिए भी और एक चमच हम डाल देंगे लाल मिर्च का पाउडर यह बिल्कुल दिखा नहीं है बस दिखने में अच्छा होता है तो देखिए हमारा दाल दड़का बनके तयार हो गया है बहुत इलाजबा बनके तयार हुआ है अब इसके साथ मैं बनाई हूँ इमली की चटनी और हरेवाली जो पुदिना और धन्या का चटनी में बनाई साथ में प्याज और हरा मिर्च भी डालूँगी इसके साथ पक्वान खाने में बहुत ज्यादा अच्छा लगता है एक बाद ट्राइ किरके देखिएगा आपको बहुत ही बहुत पसंद आएगा तो देखिए हमारा पक्वान बिल्कुल रेडी है अब इसको ऐसे तोड़के खा सकते हो तो जरूर से इसको आप ट्राइ कीजिएगा और मुझे फिट्बेक जरू दीजिएगा तो जले मैं एक तोड़के भी दिखा रही हूं आपको देखिए कितना क्रिस्पी और खास्ता बनके त्यार हुआ है आपको आवाज से पता चल रहा होगा तो आप इसको दाल में इस तरह से डीप करके खा सकते हो थुड़ा सा उपर से चट्नी जो इमिली वाले चट्नी और धन्या जो पुद्निया का चट्नी उपर से भी हम डाल देंगी बड़ा चट्पटा लगता है थुड़ा सा हारा मिर्चा अगर आपको पसंदे तो ज़रूर से डाली उपर से और थुड़ा सा प्याज भी डाली बास हमारा दाल पकपान बनके त्यार हो गया है ज़रूर से इसको आप घर पे ट्राई कीजियेगा और मुझे फिल्बेक ज़रूर दीजियेगा भूलियेगा मत तो दूसरा तरीका यह है इसके उपर हम डाल को स्प्रेड कर देंगे इस तरह से चाट की तरह इसको बनाएंगे लेकिन चाट से पिल्कुल भी इसका स्वाद काम नहीं है जो पापड़ी चाट बनाते है ना उसी तरह हम इसको बनाएंगे उपर से इनली की चटनी और धन्या पुदिना की चटनी जो दिखने में पहुँद ज्यदा अच्छा है और कटा हुआ प्याज आप चाहते हैं तो अन्नार की दाने भी इसमें भी डाल सकते हो और कटा हुआ धन्या का पत्ता भूरना हुआ जीरा का पाउडर गराम मसाला जाट मसाला और थोड़ा सा निम्बु का रस और यहीं पर थुड़ा सा लाल मिर्ज का पाउडर भी हम डाल देंगे और मेरे पास जो होता नशेव वो नहीं था तो मिक्स्चर में थुड़ा सा उपर से डाल दिया और थुड़ा सा उपर से और जटनी में डाल ले हूँ तो देखिए हमारा जो पकबन डाल पकबन बिल्कुल रेड़ी है अब इसको इस तरह से बना के देखिए आपको पहुत पसंद आएगा तो थांक्यू फ्रेंड्स फिर मिलूंगी नीव वीड़े के साथ तब तक के लिए मैं अपना डाल पकबन एंजाई करती हूँ थांक्यू फर वाचिंग